जैन साथियों, कैसे हो आप सभी? मैं धर्मेंद्र कुमार उर्फ जेडी, स्वागत है आपके अपने YouTube channel JD physical academy में। दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूं कि अगर आपको सुबह रनिंग करनी है, अब क्योंकि अब सर्दियां शुरू हो चुकी हैं और आपको किस तरह रनिंग करनी है, कैसे करनी है, आज मैं अपने स्टूडेंट के जरिए आपको दिखाने वाला हूं। जैसा कि आप ड्रेस देख रहे हैं इनकी, किस तरह आपको पहन के ही रनिंग करना है। जैसा कि मैं आपको बता दूं कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल में नए हैं तो पहले आप बेल आइकन दबाइए और लाइक करिए वीडियो को और लास्ट तक बने रहिए, क्योंकि मैं इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ जो क्योंकि सर्दियाँ चल रही हैं उसमें से आपको कैसे रनिंग करनी है, क्या करना है। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं बता दूं आपको कि अगर आप रनिंग करने जा रहे हैं सुबह तो आपको पूरे बॉडी में पूरे कपड़े यानी कान में ढका हुआ यानी लोअर जूते यानी सारे चीज़ें आपको फिट फाट करनी होगी। अगर आप टी शर्ट में रनिंग कर रहे हैं तो आपको सर्दी लग जाएगी और आप बीमार भी हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये सारी चीज़ें नोटिस करने वाली हैं कि जो हम इसमें बता रहे हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक करें, जो हम सारी चीज़ें बता रहे हैं, नहीं तो आप बीमार हो जाएंगे और फिर आपको रनिंग करने में दिक्कत होगी। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपर पहनना है। अपर में आपका कान ढकने वाला होना चाहिए रनिंग के दौरान। जब आप घर से निकलते हैं सुबह मॉर्निंग में चार बजे रनिंग करने निकलते हैं तो आपको अपर के साथ साथ कान भी ढके होने चाहिए। इसके बाद जब आप कम से कम तीन से चार किलोमीटर रनिंग कर लेते हैं और आपकी बॉडी गर्म हो जाती है, इसके बाद अगर आप चाहिए तो आप अपर उतार सकते हैं। अगर नहीं, अगर आपकी बॉडी जब तक गर्म नहीं हो रही है तब तक आपको अपर नहीं उतारना है, नहीं तो आपको ठंड लग जाएगी और आपको दिक्कत होगी। और एक चीज़ याद रखो कि इस, इस सर्दी के मौसम में सांस लेने में ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को दिक्कत होती है। तो आपको करना क्या होगा कि सुबह जब आएंगे आप, कभी भी हम शाम को जब खाना खाने के बाद आपको गर्म दूध लेना है, जैसे कि आपको बॉडी को गर्म रखने के लिए। जब रनिंग करने आते सुबह आपको हल्का गुनगुना पानी पी के आना है ताकि आपकी बॉडी हल्का गर्म रहेगी और आपको जो खांसी जुकाम वाली दिक्कतें होती हैं वो नहीं होंगी। तो दोस्तों, सारी चीज़ें आपको ये फिट फाट रखना है। अगर आप ये सारी चीज़ें नहीं करते हैं तो दिक्कत होती है। जैसा कि मैं बता दूं कि जैसे कि हमारे स्टूडेंट हैं, ये पूरा पूरा का अपर हाथ से बंद होगा और अगर आप चाहें तो आप हाथों में अपने हत्थे भी पहन सकते हैं रनिंग के दौरान, क्योंकि रनिंग के दौरान जो बहुत सारी चीज़ें होती है कि जैसे हाथ खुले रहेंगे तो यहाँ से सर्दी अंदर जाएगी, आपको ये उंगलियां ऐसे टाइट हो जाती हैं, तो ये कान पूरा बंद होगा। अगर आपके पास ऐसा नहीं है तो आप ऐसा बंद कर सकते हैं, ये कान बंद कर सकते हैं, आप ये भी कर सकते हैं और ये, ये आप ये पहन सकते हैं। कान यानी रनिंग के दौरान आपका कान जरूर बंद होना चाहिए, क्योंकि कान से सर्दी और उंगलियों से सर्दी जरूर आपकी बॉडी में जा सकती है। तो दोस्तों, सारी चीज़ें फॉलो करना है। रनिंग के दौरान आपको बहुत सारी चीज़ें याद रखनी है, यानी जो आप बहुत सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ कि जैसे आपको सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो आपको हल्का, अगर आप मुंह बंद, वैसे रनिंग के दौरान आप मुंह बंद करके रनिंग नहीं कर सकते, जैसे कि ये है बहुत सारे बच्चे रनिंग मुंह बांध के रनिंग करते हैं तो ये नहीं कर सकते क्योंकि सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। तो दोस्तों इन सारी चीज़ों को याद रखना है कि आपको बिना कपड़े यानी बिना कान बंद किए हुए नहीं दौड़ना है, और जब आपकी बॉडी गर्म हो सक जाए तो आप अपर लोअर उतार सकते हैं और अपना workout कर सकते हैं। तो ये थे हमारी कुछ जानकारियाँ जो सर्दी में आपको बहुत अच्छे काम में आएंगी। तो दोस्तों अगले वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।